Hey guys welcome back to my channel this is Prachi और आज मैं बात करने वाली हूँ Candy Corn मूवी की, जो कि रिलीज़ हुई थी 2019 में। लिटरली गाइस इस मूवी का कॉन्सेप्ट इतना ज़्यादा यूनिक और अच्छा है कि आपको बिल्कुल भी बोर होने नहीं देगा और ये बहुत ही यूनिक मूवी होने वाली है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, दोस्तों मूवी की शुरुआत में हम एक रेस्टोरेंट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर माइक बॉबी स्टीव और उसकी गर्लफ्रेंड जिसका नाम कैरल है, वो वहाँ पे बैठे हुए होते हैं और इस दौरान वो एक हेलोवीन के लिए अपना प्लान तैयार कर रहे होते हैं, जहाँ माइक उन सबको ये कहता है, जहाँ माइक सबको ये कहता है कि हर हेलोवीन की तरह हम सब लोग मिलकर उसी लड़की को परेशान करने वाले हैं, जिसे हम लोग बचपन में टॉर्चर किया करते थे। लेकिन ये बात कैरल को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है और वो स्टीव यानी कि अपने बॉयफ्रेंड को ऐसा करने के लिए रोकने लग जाती है, लेकिन वो उसकी बातों को इग्नोर मारता है, जिससे कि उसे काफ़ी गुस्सा आता है और कैरल वहाँ से उठकर चली जाती है। फिर जैसे ही वो लोग पेमेंट करने के लिए पहुँचते हैं तो काउंटर पे बैठा हुआ आदमी जिसका नाम गस होता है, वो उन लोगों को हेलोवीन प्लान के बारे में पूछने लग जाता है, जहाँ माइक उसे कहता है कि वो एक लड़के को परेशान करने के लिए सोच रहे हैं। तो ये बात सुनकर वो भी उनके साथ जाने के लिए कहता है, लेकिन माइक उसे अपने साथ जाने के लिए मना करने लग जाता है। जहाँ वो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करता है तो वो लोग उसे अपने साथ ले जाने के लिए मान जाते वो उसे अपना ड्राइवर बनाकर ले जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और जैकब नाम के एक लड़की को दिखाया जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा मासूम था और उसे कैंडीज बहुत ज़्यादा अच्छी लगती थी। तो इसलिए, सो इसलिए वो पंपकिन के बास्केट में हमेशा अपने पास कैंडीज रख कर लेकर जाया करता था और साथ ही वो उन्हें टाइम टाइम पर खाता भी रहता था। सो इस समय वो अपनी साइकिल से जा रहा होता है और नेक्स्ट सीन में हम स्टीव और उसकी गर्लफ्रेंड कैरल को देखते हैं, जहाँ पर स्टीव बहुत ही बेसब्री के साथ अपनी दोस्तों का इंतज़ार कर रहा होता है, जहाँ कैरल काफ़ी ज़्यादा बोर हो रही होती है और वो वहाँ से उसे चलने के लिए कहती है, जहाँ वो स्टीव को उस लड़की को परेशान करने के लिए फिर से मना करने की कोशिश कर रही होती है, क्योंकि वो अपनी दोस्तों के साथ मिलकर किसी और को नहीं बल्कि जैकब को ही परेशान करने वाले थे कि तभी स्टीव के फ्रेंड्स उसे इशारों से बुलाने लग जाते हैं, जिसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। फिर जैकब को दिखाया जाता है, जो कि स्ट्रीट शो के ओनर डॉक्टर डेड के लिए काम कर रहा होता है, लेकिन जब वो उसके शो में जाने के लिए लेट हो जाता है तो डॉक्टर डेड उसे अपने पास बुलाता है और बहुत ही प्यार से उसे समझाते हुए ये कहता है कि मैं कभी भी तुम्हें उस सिचुएशन में नहीं डालूँगा जिससे कि मैं गुजर चुका हूँ, क्योंकि अब हम एक फैमिली हैं। यहाँ पर गाइस हम ये देख पाते हैं कि डॉक्टर डेड उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और उसमें खुद को देख सकते थे। फिर जब डॉक्टर डेड अपना शो कर रहे होते हैं तो उसी समय जैकब को परेशान करने के लिए माइक और उसके दोस्त वहाँ पर पहुँच जाते हैं और उसे चारों तरफ़ से घेर लेते हैं और उसे टॉर्चर करने की कोशिश करने लग जाते हैं, जहाँ इसी दौरान जैकब वहाँ से भागने की कोशिश तो करता है, लेकिन जब वो भाग नहीं पाता तो वो खुद को डिफेंस करने की कोशिश करता है, जिस कारण से माइक को वो धक्का मार देता है, जिससे कि माइक को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, जहाँ वो जैकब को बहुत ही बुरी तरह से मारने लग जाता है, जहाँ उसके फ्रेंड इस चीज़ में पूरा साथ उसका देते हैं, जिसे कि जैकब वहीं पर बहुत बुरी तरह से तड़प तड़प कर मर जाता है। और वहीं दूसरी तरफ़ हम ये देखते हैं कि ये सब कुछ कैरल वहाँ पे खड़ी हुई छुप कर देख रही होती है, जो कि उन लोगों को ऐसे मारते हुए नहीं देख पाती है और वहाँ से वो चली जाती है। फिर जब डॉक्टर डेड जैकब को इस हालत में देखता है तो उसकी डेड बॉडी को अपनी वैन में डलवा लेता है। फिर जिसके बाद हम माइक और उसके दोस्तों को देख पाते हैं, जहाँ कैरल उन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रही होती है तो माइक अपनी सफ़ाई देते हुए उसे ये कहता है कि इसमें उन लोगों की कोई भी गलती नहीं थी, क्योंकि जब भी वो हर हेलोवीन पार्टी में जैकब को टॉर्चर कर रहे होते थे तो वो उस टाइम उन्हें कुछ भी नहीं बोलता था, जहाँ उसने कभी खुद को डिफेंस करने की कोशिश भी नहीं की, लेकिन इस बार उसने ऐसा किया तो इसलिए वो लोग उसे मारकर वहीं पे टॉर्चर करके उसे छोड़कर यहाँ पर चले आए हैं। लेकिन उसने खुद को डिफेंस करने की कोशिश की, जो कि उसके लिए बहुत ही गलत साबित हुआ है। और ये सुनकर कैरल को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जहाँ स्टीव उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहाँ से उठकर चली जाती है। फिर हमें डॉक्टर डेड को दिखाया जाता है गाइस, जो कि एक लकड़ी का बॉक्स निकालता है, जिसमें एक इंसानी चेहरे का मास्क और एक बुक होती है, जहाँ वो उस मास्क को जैकब के चेहरे पर लगा देता है और उस बुक की हेल्प से कुछ रिचुअल करने के दौरान जैकब वापस से ज़िंदा हो जाता है। और नेक्स्ट सीन में हम पुलिस ऑफिसर सैम को देखते हैं, जहाँ पर कैरल आई हुई होती है और वो उसे लास्ट नाइट के सारे एक्सीडेंट के बारे में सारी चीज़ें बता रही होती है। तो सैम उसे ये बोलता है कि मुझे इसके बारे में अभी कोई भी रिपोर्ट नहीं आई है, लेकिन अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो मैं इस चीज़ की छानबीन कर सकता हूँ। फिर सैम माइक से भी इस बारे में बात करने के लिए कहता है, जहाँ कैरल काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वो उसे मना करने लग जाती है, जहाँ इसी दौरान उसे ऐसा लग रहा होता है कि उसने वहाँ पर आकर बहुत बड़ी गलती कर दी है। लेकिन सैम उसे कहता है कि इस बारे में वो किसी को कुछ भी नहीं बताएगा। फिर उसके बाद सैम डॉक्टर डेड के पास पहुँचता है और जब वो जैकब के बारे में पूछताछ करता है तो वो उससे ये कहते हैं कि जैकब को कुछ लोगों ने बहुत ही बुरी तरीके से पीटा था, लेकिन अब वो ठीक है और वो ज़िंदा है। और गाइस यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि डॉक्टर डेड पुलिस ऑफिसर से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते हैं और वो उन पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते हैं। फिर जब सैम जैकब के घर पहुँचता है तो वो उसे वहाँ पे कुछ आवाज़ें लगाने लग जाता है, लेकिन उसे इसके बदले में कोई भी जवाब नहीं मिलता, जिससे कि वो वापस लौट जाता है। सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और फिर कैरल को दिखाया जाता है जो कि सो रही होती है और जहाँ पर उसे किसी की कॉल आती है और जो उसे ये कह रहा होता है कि मुझे पता है कि तुमने क्या किया है। और फिर उसके बाद उसे अपनी खिड़की के पास किसी के होने का एहसास होता है तो वो वहाँ पर जाकर चेक करने लग जाती है, जहाँ पर कोई और नहीं स्टीव होता है, जो कि उसे बहुत बुरी तरह से डरा देता है। वहाँ कैरल बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है तो स्टीव उसे समझाने की कोशिश करता है और साथ ही वो ये भी कहता है कि हम लोग बस थोड़ी सी मस्ती करना चाहते थे, लेकिन ये सब जाने अनजाने में गलती से हो गया था। जहाँ वो उसे ये बताता है कि जैकब अभी भी ज़िंदा है और वो बिल्कुल ही ठीक है। और फिर उसके बाद कैरल उनसे ये वादा लेती है कि वो लोग दोबारा ऐसा कभी भी नहीं करेंगे उसके साथ में। फिर उसके बाद कैरल वापस उसी रेस्टोरेंट में पहुँचती है, जहाँ पर उसे लास्ट नाइट हुए एक्सीडेंट का न्यूज़पेपर मिलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है कि तभी वहाँ पे माइक भी पहुँच जाता है और गाइस हमें ये पता चलता है कि कैरल को फ़ोन करने वाला कोई और नहीं बल्कि माइक ही था, जो कि पुलिस ऑफिसर सैम का बेटा है। वहाँ पर माइक कैरल को धमकी देते हुए कहता है कि वो अपना मुँह बंद रखेगी वरना उसके साथ कुछ भी गलत हो सकता है। सो फिर उसके बाद उस रेस्टोरेंट में काम करने के लिए गैस आता है और वो बाथरूम में होता है, जहाँ पर उसे वही पंपकिन की बास्केट मिलती है जिसमें कैंडीज रखी होती है। वो उन कैंडीज को उठाकर खाने लग जाता है कि तभी उसके सामने जैकब आता है, जिसके चेहरे पे वही मास्क लगा हुआ था, जहाँ लिटरली गाइस वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और डरावना दिख रहा होता है और गैस भी उसे उस हालत में देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है और वो वहाँ पे उसे कन्विंस करने की कोशिश करने लगता है और साथ ही वो ये भी कहता है कि उसने कुछ भी नहीं किया है, वो तो सिर्फ़ एक ड्राइवर था, लेकिन जैकब उसे कुछ कहे बिना ही गैस का गला दबाकर उसका पेट बहुत बुरी तरीके से फाड़ देता है, जिससे कि वो वहीं पे मारा जाता है। सो थोड़ी देर बाद ही डिटेक्टिव सैम वहाँ पर पहुँच जाता है तो उसे वहाँ पर वही कैंडीज मिलती हैं और वो उन्हें देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ़ जब स्टीव और कैरल को गैस की मरने की खबर मिलती है तो वो सैम के पास पहुँचते हैं, जहाँ सैम उनसे ये पूछता है कि अगर तुम लोगों को कुछ भी पता है तो मुझे अभी बता दो। ये सबको सुनकर स्टीव उसे सारी बातें बताने लग जाता है, जैसे कि सैम उनसे ये कहता है, इन दोनों एक्सीडेंट का आपस में कोई भी कनेक्शन नहीं है तो तुम लोग को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है तो तुम लोग आराम से घर जाओ। ये सब कुछ सिर्फ़ एक कोइंसिडेंट था। और उसके बाद गाइस हम नेक्स्ट सीन में ये देख पाते हैं कि चारों दोस्त गस की मौत से काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं तो माइक उन लोगों को समझाने की कोशिश करता है कि जैकब बहुत ही ज़्यादा डरपोक इंसान है, वो हम जैसे ताकतवर लोगों का सामना नहीं कर सकता है तो वो गेस को कैसे ही मारेगा? ये सिर्फ़ एक कोइंसिडेंट है और कुछ नहीं लेकिन कैरल उसकी बात से बिल्कुल भी सहमत नहीं होती है, जहाँ माइक उन लोगों को इस एक्सीडेंट को भूलने के लिए कहकर वहाँ से उठकर चला जाता है, जिस बात से बाकी सब भी सहमत होने लग जाते हैं धीरे धीरे और फिर जब बॉबी अपने घर जाता है तो उसे वही पंपकिन वाली बास्केट वहाँ पे दिखती है, जिसमें कैंडीज रखी होती है और जैसे ही वो उस बास्केट की तरफ़ बढ़ता है, जैकब उस पर हमला कर देता है और वो बहुत ही बुरी तरीके से अपने हाथों से उसकी रीढ़ की हड्डी को बाहर निकालता है, जिससे कि गाइस वो बहुत ही बुरी तरीके से वहीं पे मर जाता है। और फिर हम सैम को देखते हैं, जो कि फिर से डॉक्टर डेड के पास पहुँचता है और वो जैकब के बारे में पूछता है। तो वहाँ पे वो कहता है कि मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि उसे चोट लगने की वजह से मैंने उसे आराम करने के लिए उसे अपने घर भेज दिया है और फिर उसके पास से मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। जहाँ उसी समय वहाँ पर एक और पुलिस ऑफिसर आता है और वो सैम को बॉबी के मर्डर के बारे में बताने लग जाता है और उसे सुनकर सैम काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और वहाँ से फटाफट से निकलता है। जैसे ही सैम क्राइम सीन पर पहुँचता है तो वहाँ पे डेड बॉडी की कंडीशन देखकर वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि उसकी हालत गाइस बहुत ज़्यादा खराब थी, उससे वो काफ़ी दुखी भी होता है, जहाँ वो ऑफिसर पहुंचकर अपनी गन लेता है, अपने घर के लिए निकल जाता है। जहाँ पहुंचकर सैम ये देखता है कि उसका बेटा माइक बॉबी के मरने की वजह से बहुत ही ज़्यादा दुखी था और उसे इस हालत में देखकर सैम उससे भी लास्ट नाइट के एक्सीडेंट के बारे में पूछता है, जहाँ वो ये कहता है कि मैं पहले ही सारी चीज़ें आपको बता चुका हूँ, जिसके बाद सैम उसे घर के अंदर रहकर सारे खिड़की दरवाजे बंद करने के लिए कहता है, जहाँ वो उसे ये भी बताता है कि शहर में कर्फ्यू लगने वाला है। और गाइस फिर हम ये देखते हैं कि शहर में कर्फ्यू लगने के कारण बहुत सारे लोग काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो रहे हैं और फिर उसके बाद सैम एक पुलिस वाले के साथ जैकब के घर पहुँचता है क्योंकि उसे ये कंफर्म हो जाता है कि ये सब करने वाला कोई और नहीं बल्कि जैकब ही है। जहाँ वो जैकब के घर का दरवाज़ा तोड़कर अंदर जाते हैं तो वहाँ पे उन्हें बेड के नीचे एक कंकाल बहुत बुरी हालत में मिलता है, जिसे कीड़े बहुत ही बुरी तरीके से नोच नोच कर खा रहे होते हैं। जहाँ ये सब कुछ देखकर वो दोनों बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं, वो काफ़ी हैरान थे और उसके बाद हम शो के ऑनर डॉक्टर डेट और उसके साथियों को देखते हैं जो कि उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हैं क्योंकि कर्फ्यू लगने की वजह से उनका काम बंद हो चुका था और उन्हें ऐसा लग रहा था कि ये सब कुछ उसकी वजह से ही हो रहा है। यहाँ पर डॉक्टर डेट का एक साथी उसे बाकी लोगों से जैकब के बारे में बताने के लिए कहता है तो मिस्टर डेट उन लोगों को ये समझा रहे होते हैं कि बाहर की दुनिया बहुत ही जालिम है और वो हमारे और जैकब जैसे लोगों को टॉर्चर करने का एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं। यहाँ तक कि हमारे मरने के बाद भी किसी को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता और ऐसा ही जैकब के साथ हुआ है। सो इसलिए मैंने उसे बदला लेने के लिए वापस से ज़िंदा कर दिया है और उसकी ये बात सुनकर सभी लोग उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं और वहीं हम दूसरी तरफ़ कैरल को देखते हैं जो कि स्टीव को ढूंढ रही होती है कि तभी उसी समय उसके सामने स्टीव आ जाता है, जिसे बहुत ही बुरी तरह से मार दिया गया था, जिससे कि कैरल काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है और उसे कुछ समझ भी नहीं आ रहा होता है कि तभी जैकब उसके सामने पहुँच जाता है और वो उसे भी मारने की कोशिश करता है और उसे पकड़ लेता है और वो उसके बाद उसकी जीभ को अपने हाथों से बहुत ही बुरी तरीके से उखाड़ लेता है और फिर वो उसे उठाकर लेकर जाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहाँ पर वो बेहोश हो जाता है कि तभी वहाँ पर डॉक्टर डेड भी पहुँच जाता है और उसको जगाने की कोशिश करता है। और फिर हम सैम को देखते हैं गाइस, जिसके साथ मौजूद ऑफिसर सैम से जैकब की माँ के बारे में पूछता है, जिससे कि हमें ये पता चलता है कि जैकब के घर में जो लाश उन्हें मिली थी वो किसी और की नहीं थी बल्कि उसकी मॉम की थी। फिर वो लोग थिएटर में पहुँचते हैं, जहाँ सैम स्टीव को मरा हुआ देखकर माइक को फ़ोन करके उसके बारे में बताने लग जाता है, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा दुखी होता है। माइक बहुत ज़्यादा गुस्से में भी होता है और वो शो के ऑनर डॉक्टर डेड से मिलने के लिए वहाँ पहुँचता है, लेकिन उसी समय जैकब की हालत ठीक नहीं होती है, जिससे कि डॉक्टर डेड खुद ही जाकर माइक को पकड़ने के लिए कहता है, जिससे कि डॉक्टर डेड अपनी लोगों की मदद से उसे पकड़ भी लेते हैं। सीन यहाँ से शिफ्ट होता है और सैम को दिखाया जाता है, जो कि अपने घर पहुँचता है तो उसे माइक उसका बेटा वहाँ पे नहीं मिलता है और वहाँ उसकी जगह उसे डॉक्टर डेड मिलता है। उसे देखकर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसे जान से मारने की धमकी भी देता है। शांत रहने के लिए बोलता है कि तभी उसी समय डॉक्टर डेड का एक साथी सैम पर सैम पर अटैक कर देता है, जिससे कि वो बेहोश हो जाता है और फिर हम गाइस माइक को देखते हैं जो बहुत डरा हुआ होता है, लेकिन तभी उसे अपने डैड यानी कि सैम की गाड़ी आते हुए दिखाई पड़ती है, जहाँ उसे ऐसा लगता है कि उसके डैड वहाँ पर उसे बचाने के लिए आए हैं, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश होता है, लेकिन फिर उसकी नज़र वहाँ पर पड़ती है कि गाड़ी के ऊपर सैम का कटा हुआ सिर रखा हुआ था, जो कि बहुत ही ज़्यादा डरावना दिख रहा था, जहाँ उसे इस हालत में देखकर माइक बहुत ज़्यादा डर जाता है और रोने लग जाता है, क्योंकि अब उसे बचाने वाला और वहाँ पे कोई भी नहीं था, यानी कि अब उसे मरना ही होगा। कि तभी वहाँ पर जैकब दिखाई देता है, जो कि माइक की तरफ़ ही बढ़ रहा होता है और वो बहुत बुरी तरह से टॉर्चर करते हुए उसके दोनों हाथों को उखाड़ देता है बहुत ही बेरहमी से, और ये सब कुछ डॉक्टर डेड देख रहा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है, जिसके बाद जैकब माइक के सारे दांतों को उखाड़ देता है, जिसमें उसे बहुत ज़्यादा पेन होता है और फिर वो उसे बुरी तरह से फाइनली मार डालता है। नेक्स्ट सीन में हम एक नई जगह को देखते हैं गाइस, जहाँ पर डॉक्टर डेड का कैंप लगा हुआ होता है और वो एक लड़की को दांतों से बना हुआ एक नेकलेस देता है और उसे ये बताता है कि ये इंसानों के दांतों से बना हुआ है, लेकिन वो लड़की इस बात को मारने से इनकार कर रही होती है। तो वो उसे समझाता है कि मेरे कैंप में जितनी भी चीज़ें तुम्हें मिलेंगी उनके पीछे कोई ना कोई स्टोरी है, जैसे कि इस नेकलेस की है। सो फिर वो उसे चेकअप की स्टोरी सुनाने लग जाता है और साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि मेरा काम बस लोगों के बीच बैलेंस बनाए रखने का है। जहाँ हम ये देखते हैं कि दोस्तों उसके साथ में जैकब भी उसके कैंप में मौजूद होता है, जो कि कैंडिस खा रहा होता है, जिससे कि हमें ये पता चलता है कि डॉक्टर डेड के साथ ही वो रहता है। और इसी के साथ गाइस इस मूवी का दी एंड हो जाता है। I hope कि जैसा मैंने बोला था कि आपको ये कहानी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी, क्योंकि मुझे भी ये कहानी बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो अगर आपको ये मूवी इंटरेस्टिंग लगी और साथ ही मेरा वीडियो भी अच्छा लगा तो फटाक से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत मेहनत लगती है आपके लिए एक वीडियो तैयार करने के लिए। सो फिर मुलाकात होगी आपसे एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.